उन्होंने बत्तीस इतना बसा हुआ था कि उन्होंने गाड़ी के नंबर भी उन्नीस सौ बत्तीस रख लिया था। उनके वह मोबाइल नंबर का भी अंतिम चार डिजिट जो है सो उन्नीस सौ बत्तीस था। हम छात्रों से यही कहना चाहेंगे कि हम लोग स्थगित किए हैं, रुके नहीं हैं। हम बिना सदस्यता ग्रहण कर ले, कभी हम जेएमएम का हो जाते हैं, कभी हम वह बीजेपी का हो जाते हैं, कभी आजसू का हो जाते हैं, कभी कांग्रेस का हो जाते हैं।
साठ चालीस नियोजन नीति को लेकर जो मुख्यमंत्री आवास का घेराव का कार्यक्रम होना था, झारखंड बंद का कार्यक्रम होना था, यह तमाम कार्यक्रमों को लेकर इस वक्त जो है तमाम छात्र जो है नेता इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। झारखंड स्टेट स्टूडेंट्स यूनियन के जो है नेता, छात्र नेता मौजूद है। चूँकि शिक्षा मंत्री का देहांत हो गया है, उसको लेकर जो है कार्यक्रम को लेकर क्या कुछ तैयारियाँ इन लोगों ने जो है कह, कहना है, घोषणा करना है, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया है। देवेंद्र, जो कार्यक्रम आप लोगों ने रखा था, पहले तो मुख्यमंत्री आवास घेराव का रखा था और फिर जो है झारखंड बंद का रखा था, क्या कार्यक्रम में आप लोगों ने उस कार्यक्रम को कर रहे हैं या बदलाव कर रहे हैं?
जी, कार्यक्रम तो तय था, लेकिन बीच में से एक ऐसा घटना घटा कि जो हमारी मांग है, जिसके लिए हम लोग संघर्ष कर रहे हैं, खतियान आधारित नियोजन नीति, स्थानीय नीति और झारखंड का इतिहास को उठा के देख लीजिए कि तेईस वर्षों का झारखंड में अगर कोई नेता, मंत्री, विधायक अगर पुरजोर से अपने दिल से, आत्मा से अगर इस हमारे संघर्ष को समर्थन किया है तो वह है आदरणीय जगन्नाथ महतो। और जगन्नाथ महतो इस राज्य का महज एक मंत्री नहीं, नेता नहीं, अपितु तो इस माटी का सच्चे वीर सपूत हैं। उसके चले जाने से पूरे झारखंड के तमाम वर्गों के लोग, चाहे छात्र वर्ग हो, किसान वर्ग हो, मजदूर वर्ग हो, बहुत दुखित है, पीड़ित हैं, मर्माहत हैं। और उनके चले जाने से पूरे राज्य में आँसू बह रहा है।
कार्यक्रम में क्या बदलाव किए हैं आप लोग?
तो हम लोग उनके सम्मान में फिलहाल जो आठ तीन दिवसीय कार्यक्रम था, जो झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन द्वारा घोषित था, आठ अप्रैल को मुख्यमंत्री घेराव, नौ अप्रैल को मशाल जुलूस और दस अप्रैल को झारखंड बंद, उसको स्थगित करते हुए पुनः हम लोग नया डेट सत्रह अप्रैल को मुख्यमंत्री घेराव, अठारह अप्रैल को पूरे राज्य का जिला मुख्यालय में मशाल जुलूस और उन्नीस अप्रैल को संपूर्ण झारखंड बंद का घोषणा किए हैं।
कौन मनोज जी, क्या कहेंगे कार्यक्रम को लेकर आप लोगों ने तैयारी भी कर रखा था?
अब देखिए, तैयारी कितनों भी कुछ करके रखिए, लेकिन जो आकस्मिक घटना हो जाने के बाद तो ये श्रद्धांजलि तो हम लोगों का एक झारखंडी होने का एक दायित्व तो बनता है कि हम अपने नेताओं को कम से कम सच्ची श्रद्धांजलि दें। वो हमारे अग्रज थे, वो हमारे लोगों के ये कहिए कि पिता तुल्य व उम्र के थे। ये सब सारी चीज़ों को जो है सो वो कर रहे थे। वो यदि झारखंड उन्नीस सौ बत्तीस का उनके रग रग में बसा हुआ था, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि उन्होंने बत्तीस इतना बसा हुआ था कि उन्होंने गाड़ी के नंबर भी उन्नीस सौ बत्तीस रख लिया था। उनके वह मोबाइल नंबर का भी अंतिम चार डिजिट जो है सो उन्नीस सौ बत्तीस था। तो इस प्रकार से अगर यदि हमारा पच्चीस साल तक झारखंडियों के प्रति लड़ते रहे तो हम लोगों का भी दायित्व तो बनता है कि हम लोग को सच्ची श्रद्धांजलि दें।
खुद से ये फैसला आप लोगों ने लिया है या किसी के दबाव में लिया है ऐसा भी?
नहीं,
क्योंकि पिछली बार जो आप लोग आंदोलन कर रहे थे उसमें कहा गया था कि भाजपा वाले आजसू वाले कार्यक्रम को आप लोगों के हाईजैक कर रहे थे, जो कि पिछली बार आप लोगों ने जो बंद आलमगीर आलम के आवास पर जो आप लोग गए
बिल्कुल ऐसा बात नहीं, बिल्कुल ऐसा बात नहीं। कौन बताया, क्यों है? सुनिए ना, छात्र इतना कमज़ोर नहीं है कि कोई हाईजैक कर लेगा महोदय। जब जब छात्र बोलता है, कोई नहीं बोले हैं।
आप लोगों ने कहा था उस वीडियो में।
झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन राज्य का सबसे बड़ा छात्र संगठन जो लगातार कई बार विधानसभा पे दहाड़ा है, ऐतिहासिक कार्यक्रम को सफल बनाया है, कई डिजिटली फिजिकली आंदोलन को। इसीलिए किसी का दबाव नहीं, किसी का हाईजैक का कोई डर नहीं, लेकिन हम लोग इंसान हैं, इंसान है तभी तो नौकरी मांग रहे हैं, बाकी जानवर पशु पक्षी तो नौकरी नहीं मांग रहे हैं। तो इंसान है तो एक इंसानियत के नाते, तो एक इंसानियत के नाते हम लोग इंसानियत की भावना को कद्र करते हुए, सम्मान करते हुए, यहाँ दो चीज़ है, एक आंसू है और एक आक्रोश है।
तो नौकरी के लिए विज्ञापन निकाल दी सरकार ने।
तो हम लोग आंसू का भी सम्मान करते हैं, आक्रोश का भी सम्मान करते हैं। और आंसू का सम्मान करते हुए तीन दिवसीय कार्यक्रम को स्थगित करते हुए, आक्रोश का सम्मान करते हुए हम लोग सत्रह, अठारह, उन्नीस तारीख को हम लोग घोषणा भी करते हैं।
छात्रों से क्या अपील करना चाहेंगे मनोज, क्योंकि विज्ञापन तो निकल चुका है एग्जामिनेशन का।
देखिए, हम छात्रों से यही कहना चाहेंगे कि हम लोग स्थगित किए हैं, रुके नहीं हैं। चूँकि अभी जो जो स्थिति बन रही है तो सच्ची श्रद्धांजलि जो है देना हम लोगों का कर्तव्य बनता है। नैतिकता होनी चाहिए लोगों में कि अगर यदि कोई हमारे बीच नहीं रहे, वो हमारे पुरोधा हैं और उनके प्रति अगर यदि तो कल रह करके तो हम भी चले जाएंगे, उनको खाली सबको स्वार्थ नहीं बन जाएगा। अगर यदि अब इतने बड़े नेता को अगर यदि श्रद्धांजलि नहीं दे रहे हैं तो क्या पता कल हम भी नहीं रहेंगे तो कोई नहीं कुछ सोच, सोचेगा।
लेकिन सरकार के मंत्री हमेशा आप लोगों पे आरोप लगाते हैं कि ये लोग युवा मोर्चा के लोग हैं, भाजपा के हैं, छात्र नेता अपनी नेता नेतागिरी चमका रहे हैं।
देखिए, जो बोलने वाले हैं उनको मन नहीं पकड़ पाइएगा। जब मैं वह भाजपा के खिलाफ वह लड़ाई लड़ रहा था पिछली सरकार के खिलाफ में, तो वो लोग हमको बोल रहे थे जेएमएम का। हम बिना सदस्यता ग्रहण कर ले, कभी हम जेएमएम का हो जाते हैं, कभी हम वह बीजेपी का हो जाते हैं, कभी आजसू का हो जाते हैं, कभी कांग्रेस का हो जाते हैं। तो पहले हमको वो लोग अपना सदस्यता दिखा दे कि मनोज यादव ने कहाँ सदस्यता लिया है, कौन पार्टी का लिया है, वो आप लोग क्यों?
आजसू के कार्यक्रम में आप थे ना,
तो कार्यक्रम यही तो बड़ा आजसू के कार्यक्रम नहीं था वो, वो युवा दिवस था, वो युवाओं की बात की जा रही थी। तो उस दिन जो है सो सारे युवा झारखंड के एक साथ उनके पास,
लेकिन जेएमएम के कार्यक्रम में क्यों नहीं रहे?
तो कहा ना जेएमएम करे युवा दिवस का मन मनाए। मैं बता रहा हूं कि युवाओं के हक के लिए कि आज जो है सो मुख्यमंत्री का राजभवन का घेराव किया जाएगा, झारखंडी युवाओं के बहुत सम्मान में कि इन लोगों को वो साठ चालीस ना चलतो वो आज वो निकाल करके ले आए, हम हम लोग दौड़ने चले जाएंगे। हम बता रहे हैं जो आए
क्या जेएमएम विरोधी है? युवाओं की विरोधी पार्टी है जेएमएम,
नहीं, एक मैंने कब कहा कि युवाओं के विरोधी सरकार, अभी तो हाँ देखिए सरकार के नीतियां जो है सो जब हम लोगों के गलत हुआ हो जाता है तो युवाओं को वो नहीं सम्मान करते हैं तो हम लोग विरोध करते हैं।
तब ना आप लोग सड़क पर उतरना पड़ रहा है।
पिछले सरकार भी जब युवा सम्मान नहीं करते थे तो हम लोग विरोध करते थे। तो इससे ये मतलब नहीं है कार्यक्रम तो होगा, लेकिन अभी हम लोग श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए हम लोग पोस्टपोन्ड कर दिए हैं।
कार्यक्रम होगा,
हम लोगों का कहना ये है, और तमाम छात्रों को जो पढ़े लिखे हैं।
कुछ जो संगठन बोल रहे हैं कि नहीं कार्यक्रम झारखंड बंद होगा दस तारीख को, कैंसिल नहीं होगा, आदिवासी संगठन का भी कहना है।
देखिए, सबसे पहले कि झारखंड में हम लोग आतंकवादी नहीं है, सीधा सीधी एक लाइन में बात कर रहे हैं। हम लोग स्टूडेंट हैं, संविधान का संविधान पढ़ते हैं, इसलिए स्टूडेंट सोचता समझता है, हम लोग जानवर नहीं है, इसलिए स्टूडेंट एक है, आतंकवादी नहीं है कि कभी कुछ कर देगा, क्योंकि झारखंड के एकमात्र ये जो है सितारा थे और एकमात्र कैबिनेट में मंत्री थे कि उन्नीस सौ बत्तीस का चर्चा करते थे और खतियान आधारित नियोजन नीति की चर्चा करते थे, इसलिए आज पूरे झारखंड शोक में डूबा हुआ है, इसलिए हम लोग आंदोलन स्थगित करते हैं और इसका अगला किया जाएगा। क्योंकि आप देखते हैं कि जब दुर्गा पूजा होता है या सरस्वती पूजा होता है गांव में, तो कोई व्यक्ति आकस्मिक निधन हो जाता है तो उस प्रोग्राम को अचानक शटर पर्दा गिरा दिया जाता है और उसको बंद कर दिया जाता है, उतना बड़ा प्रोग्राम रहता है। तो हम लोग एक सितारा सवा तीन करोड़ का एक सितारा चल गए हैं, तो हम लोग स्थगित इस प्रोग्राम को करेंगे। और स्थगित करने के कारण ये भी था कि कल सरकारी छुट्टी था, आज भी था, तो हम लोग को परमिशन नहीं मिला है, इसलिए संविधान के खिलाफ हम नहीं जा सकते हैं, क्योंकि संविधान से बड़ा कोई नहीं है, इसलिए हम नहीं जाएंगे। हम एक पढ़ने लिखने छात्र हैं, क्योंकि पढ़ लिख के जो, जो छात्र पढ़ता लिखता है वो संविधान के खिलाफ बात नहीं करता है।
योगेश, यहाँ के छात्रों को तो चुनाव भी लड़ना पड़ जाता है रामगढ़ में।
देखिए, उस समय समय की बात है, समझे ना, जब आता है स्थिति तो वो चीज़ किया जाता है, इसलिए समय समय में जो चीज़ आता है समय के अनुसार से जो प्रक्रिया होता है चलते चलते आ रहा है।
तो चौबीस तक अगर नौकरी नहीं मिलेगी चुनाव लड़िएगा चौबीस के चुनाव?
चौबीस तक क्यों, क्यों नहीं, सरकार करेगी ही करेगी। हम लोग जब छात्र हैं आवाज़ उठाएंगे तो करेगी ही करेगी सरकार, जो यहाँ चौबीसों जिला के लोग करेंगे ही, और इसको देना पड़ेगा सरकार, क्योंकि हम लोग का हक और अधिकार है।
तो ये थे हमारे साथ तमाम छात्र नेता जो जिनका कहना है कि कार्यक्रम जो है बिल्कुल होगा, तारीखें बदली है, आंदोलन नहीं रुकेगा, तमाम जो छात्रों का जो ऐलान है वह कार्यक्रम जरूर होगा। देखने वाली बात होगी कि सरकार इस तमाम कार्यक्रमों को लेकर क्या कुछ सोचती है और क्या कुछ छात्रों का आगे का रणनीति होता है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। live लगातार के लिए रांची से मैं कौशल कुमार।